तो चलो प्यारे बच्चों, इस वाले क्वेश्चन को देखो कि इसमें बेसिकली क्या है कि ये कहते हैं कि अगर एक पॉइंट मास यहाँ पर लोकेटेड है, इस पॉइंट मास जो कि सेंटर पर लोकेशन यहाँ पर है और ये स्मॉल एम का है और ये एक hemisphere, this is the hemisphere. तो ये जो हेमी स्फीयर है इसका जो मास है वो कैपिटल एम के इक्वल है। तो ये हेमी स्फीयर कैपिटल मास के इक्वल है और ये यहाँ से, तो अब अगर तुम देखोगे तो इस मास को मुझे ले जाना है कहाँ पे, इन्फिनिटी पे ले जाना है। तो एक्सटर्नल एजेंट को कितना वर्क डन करना पड़ेगा, तो work done is equal to minus times और potential of the potential difference of these two point, मतलब ये होता है। और ये किसका वर्क डन है, by conservative force, by conservative conservative force का वर्क डन आप पढ़े होगे, कंजर्वेटिव फोर्स का जो वर्क डन है वो इतना होता है मेरे भाई। तो अगर तुम मतलब यहाँ पर देखोगे तो minus m times work done by the force is equal to conservative force, potential point final minus initially, तो माइनस इन्फिनिटी पे चला गया। तो ये ये यहाँ से एक बार हम लोग ये कॉन्सेप्ट एक्सटर्नल एजेंट के, अब ये पॉइंट मास अपने आप तो जाएगा नहीं भाई, तो अपने आप नहीं जाएगा, तो work done by work done by external agent, तो एक्सटर्नल एजेंट कितना वर्क करेगा, तो एक्सटर्नल एजेंट का अगर वर्क डन निकालोगे तो ये plus m final potential minus initial potential, मतलब ये होता है कि एक्सटर्नल एजेंट का हुआ फाइनल पोटेंशियल इन्फिनिटी में चला गया और इनिशियल पोटेंशियल मतलब देखोगे तो इनिशियल पोटेंशियल ये वाला, मतलब अब इनिशियल पोटेंशियल की वैल्यू रख दो। हम सबको पता है कि potential at the centre of the hemisphere minus three by two G M over R के इक्वल होता है। अगर थोड़ा सा भी पढ़ाई लिखाई किए होगे तो ये फार्मूला याद होगा। तो m times minus three by two G M over R की वैल्यू रखोगे, और डिटेल में मैं इसको बताता हूँ, तो three by two G M over R. तो ये जो एक इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि पोटेंशियल जो होता है हेमीस्फीयर के सेंटर पे इतना होता है। अभी मैं तुम्हें एक दूसरा मेथड बताता हूँ कैलकुलस से, घबराओ नहीं यार, सब कुछ डिटेल में मैं बताऊंगा। तो तुम ये बात अगर थोड़ा सा भी पढ़ाई की हो कि ये एम मास का हेमीस्फीयर है और इसी मास का मैं क्या बना दूं, सॉलिड स्फीयर बना दूं, तो सी पॉइंट पे जितना पोटेंशियल यहाँ था अभी भी उतना ही पोटेंशियल रहेगा अगर मास सेम है तो और रेडियस are है तो, ठीक है। तो potential at the point C is equal to minus three by two, potential at the surface होता है तो minus three by two G M over आर के इक्वल होगा। और अगर इतना ही मास का मैं कोई कोन बना देता हूँ, समझ रहे, इतना ही मास का मैं कोन बना देता हूँ, तो सी पॉइंट का पोटेंशियल, ये सॉलिड कोन है जिसका रेडियस are है और इसमें पूरा का पूरा मास एम है, तो पोटेंशियल ऑफ पॉइंट सी अभी भी minus three by two G M over R होता है। ठीक है, थोड़ा सा भी पढ़ाई, या मैं इतना ही मास का कुछ और बना दूं, लाइक क्वार्टर बना दूं, अगर मैं इतना ही मास का एक रेडियस are का सॉलिड क्वार्टर बना दूं जिसका मास एम है और ये रेडियस are है, तो ये सी पॉइंट का जो पोटेंशियल है वो minus three by two G M over R के इक्वल होता है। तो ये पोटेंशियल चेंज नहीं होता है और ये हर पॉइंट का पोटेंशियल सेम होता है। तो अगर ये कॉन्सेप्ट आपको आता है तो इसे बड़े आराम से कर लोगे, नहीं तो अगर मान लो ये सबको आप कुछ कुछ भी नहीं आता है, ठीक है, तो कुछ भी नहीं आता है तो पोटेंशियल तुम्हें निकालना पड़ेगा, और मान लो पोटेंशियल तुम्हें याद नहीं है तो we need to calculate the potential, मतलब सरफेस पे पोटेंशियल का डेरिवेशन करोगे। बात आ रहा समझ में? तो एक बार मैं आपके लिए कर देता हूँ, आप भी क्या याद रखोगे। और तुम्हें लगता है कि हमारे सोल्यूशन बिल्कुल यूनिक हैं और अच्छे हैं तो उनको लाइक और शेयर यार सपोर्ट करो। तो एक बना लेता हूँ कि सॉलिड, यहाँ से मैं बना दिया सॉलिड हेमी एस्फीयर, समझना। तो ये सॉलिड हेमी एस्फीयर है, ये सॉलिड है भाई, सॉलिड हेमी एस्फीयर। हमारा टारगेट है पोटेंशियल ऑफ पॉइंट सी निकालना। ये जो सी पॉइंट है पोटेंशियल ऑफ पॉइंट सी निकालना। ये यहाँ से इसकी रेडियस are है और इस सॉलिड स्फीयर के पास टोटल मास एम है। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ से कुछ आ, आ यहाँ से कुछ समझ रहे हो, कुछ ये एक सेल जनरेट कर लेता हूँ, एक यहाँ से आर डिस्टेंस पे जाके एक कुछ थिकनेस, कुछ समझ रहे हो, कुछ ऐसे थिकनेस डी आर का, यहाँ से आर डिस्टेंस पे जाके कुछ थिकनेस डी आर का मैं एक सेल जनरेट कर लिया। ठीक है, this is the differential cell, differential element है, और ये एलिमेंट एस्फेरिकल, हेमी एस्फेरिकल, ये एलिमेंट हेमी एस्फेरिकल सेल है। बात समझ में आ रही? हेमी एस्फेरिकल सेल है मेरे भाई। तो अगर ये हेमी एस्फेरिकल सेल है तो इस सेल का यहाँ पर देखो, इस सेल के पास कितना मास है और सारा मास यहाँ से टोटल मास ये वाला इस सेल का यहाँ से ये ये जो सेल है सारा मास जो डिस्ट्रीब्यूट है, ये सारा मास यहाँ पे कितना पोटेंशियल बना रहा है वो निकालो, फिर लिमिट लगा के इंटीग्रेट कर दो। तो इस सेल का जो पोटेंशियल है, सबसे पहले इसमें मास इसमें मास डी एम आया होगा, तो मास पर यूनिट Mass per unit surface area define कर लेते हैं। Mass per unit volume, mass per unit volume two, पूरे पूरे का वॉल्यूम कितना था four by three pi r cube, तो two by three pi r cube और मल्टीप्लाइड बाई इसकी इसके पास ये जो छोटा सेल है इसके पास कितना आ, मास कितना mass per unit volume multiplied by इस सेल का छोटा वॉल्यूम। तो सरफेस एरिया पूरे का जो सरफेस एरिया है फोर पाई are square था, तो इसका surface area two pi r square और इसकी थिकनेस डी आर। तो I hope कि ये बात आपको समझ में आए, इतना मास आया होगा इसमें। तो यहाँ से पाई ने पाई को ख़त्म कर दिया और टू ने टू को ख़त्म कर दिया, तो ये थ्री कैपिटल एम ऊपर चला गया और यहाँ से कैपिटल आर की power cube small r square d r, that is the small mass in this spherical shell. तो यहाँ से स्मॉल मास इसमें इतना आ गया होगा, बात समझ में आई। तो अब स्मॉल मास का पोटेंशियल, जब डिफरेंशियल एलिमेंट है, सेल है, तो ये पोटेंशियल बहुत छोटा बना रहा होगा, तो उस पोटेंशियल की value minus G D M over small r, तो minus G capital G small r, D M की value three capital M R की पावर क्यू और यहाँ से आर स्क्वायर डी आर रख दूँ तो एक आर यहाँ से एक आर को ख़त्म हो जाएगा, तो यह आ जाएगा three G capital M small r d r की जो वैल्यू आ जाएगी वो आर की पावर क्यू इसके इक्वल आ जाएगी। This is the small potential, ये जो है छोटा पोटेंशियल है जो एक सेल बनाया है। तो टोटल पोटेंशियल वो integration of d V, limit जाएगी r is equal to zero to r is equal to capital R, तो यहाँ से आ जाएगा minus three G M R की पावर क्यू और integral small r d r, तो r is equal to zero to r is equal to capital R. तो यहाँ से तुम देखोगे तो minus three G M over r की पावर क्यू और यहाँ से आर का स्क्वायर डिवाइडेड बाई टू, तो माइनस थ्री जी एम यहाँ से तुम देखोगे तो ये upon two R G M over R, this is the final potential of the point C. तो ऑब्वियसली जो पोटेंशियल है पॉइंट कैलकुलेशन हो गया, तो वर्क डन जो आ जाएगा वो माइनस कंजर्वेटिव एक्सटर्नल एजेंट का, एक्सटर्नल एजेंट का जो वर्क डन आएगा, एक्सटर्नल अपने आप तो जाएगा ना, नहीं भाई इन्फिनिटी को, external minus change in potential, तो final potential is equal to minus plus M final potential minus initial. Final potential कितना आ जाएगा, इन्फिनिटी को जीरो और ये माइनस प्लस हो गया और ये आ जाएगा three G M over three G M over two R, तो फाइनली आ जाएगा plus three G M small m over two R. This is the final solution. तो I have I hope कि आपको बहुत बेहतर तरीके से ये सारी प्रोसेस समझ में आ गया होगा कि कैसे हम लोग कर रहे हैं थ्री बाई टू। और thanks for watching this video, take care, bye bye.